ओम शांति। आज दस तारीख नौ मास की मुरली है। मुख्य रूप से Baba कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम जितना समय बाप की याद में रहेंगे उतना समय कमाई ही कमाई है। याद से ही तुम बाप के समीप आते जाएंगे। प्रश्न है, जो बच्चे याद में नहीं रह सकते हैं उन्हें किस बात में लज्जा आती है? उत्तर, अपना चार्ट रखने में उन्हें लज्जा आती है। समझते हैं सच लिखेंगे तो Baba क्या कहेंगे, लेकिन बच्चों का कल्याण इसमें ही है कि सच्चा सच्चा चार्ट लिखते रहे। चार्ट लिखने में बहुत फायदे हैं। Baba कहते बच्चे इसमें लज्जा मत करो। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ के बच्चों को समझाते हैं, अब तुम बच्चे पंद्रह मिनट पहले आकर के यहाँ बाप की याद में बैठते हो। अब यहाँ और तो कोई काम नहीं है, बाप की याद में ही आकर के बैठते हो। भक्ति मार्ग में तो बाप का परिचय है नहीं, यहाँ बाप का परिचय मिला है और बाप कहते हैं माम एकम याद करो, मैं तो सब बच्चों का बाप हूँ। बाप को याद करने से वर्षा तो ऑटोमेटिकली याद आना चाहिए। छोटे बच्चे तो नहीं हो ना। बल लिखते हैं हम पांच मास व दो मास के हैं, परंतु तुम्हारी कर्मेंद्रियां तो बड़ी है ना। तो रूहानी बाप समझाते हैं यहाँ बाप और वर्षे की याद में बैठना है। जानते हो हम नर से नारायण बनने के पुरुषार्थ में तत्पर है, वह स्वर्ग में जाने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हैं। तो ये बच्चों को नोट करना चाहिए। हमने यहाँ बैठे बैठे कितना समय याद किया, लिखने से बाप समझ जाएंगे। ऐसे नहीं कि बाप को मालूम पड़ता है कि हर एक कितना समय याद में रहते हैं, वो तो हर एक अपने चार्ट से समझ सकते हैं। बाप की याद थी या बुद्धि कहाँ और तरफ चली गई, ये भी बुद्धि में है। अभी Baba आएंगे तो ये भी याद ठहरी ना। कितना समय याद किया वो चार्ट में सच लिखेंगे।
झूठ लिखने से तो और ही सौ गुना पाप चढ़ेगा और ही नुकसान हो जाएगा, इसलिए सच लिखना है। जितना याद करेंगे उतना विकर्म विनाश होंगे। और ये भी जानते हो हम नजदीक आते जाते हैं, जितना याद करते रहेंगे उतना Baba के नजदीक जाने का अनुभव रहेगा। आखिरी जब याद पूरी हो जाएगी तो हम फिर Baba के पास चले जाएंगे। फिर कोई तो झट नई दुनिया में आके पाठ बजाएंगे, कोई फिर वहां ही बैठे रहेंगे। वहां कोई संकल्प तो आएगा नहीं। वो है ही मुक्तिधाम, दुख और सुख से न्यारे। सुखधाम में जाने के लिए अब तुम पुरुषार्थ करते हो। जितना तुम याद करेंगे उतना विकर्म विनाश होंगे। याद का चार्ट रखने से ज्ञान की धारणा भी अच्छी होगी। Baba कहते हैं चार्ट रखने में तो फायदा ही है। Baba जानते हैं याद में न रहने के कारण लिखने में लज्जा आती है। Baba क्या कहेंगे, murli में सुना देंगे। बाप कहते हैं इसमें लज्जा की क्या बात है। दिल अंदर हर एक समझ सकते हैं कि हम याद करते हैं व नहीं करते हैं। कल्याणकारी बाप तो समझाते हैं, नोट करेंगे तो कल्याण होगा। जब तक Baba आए उतना समय जो यहाँ बैठे हैं उसमें याद का चार्ट कितना रहा, फर्क देखना चाहिए। प्यारी चीज को तो बहुत याद किया जाता है ना। कुमार कुमारी की सगाई होती है तो दिल में एक दो की याद ठहर जाती है, फिर शादी होने से पक्की हो जाती है। बिगर देखे समझ जा, समझ जाते हैं हमारी सगाई हुई है। अभी तुम बच्चे जानते हो कि शिव Baba हमारा बेहद का बाप है। बल देखा नहीं है परंतु बुद्धि से समझ सकते हो ना। वो बाप अगर नाम रूप से न्यारा है तो फिर पूजा किसकी करते हो, याद क्यों करते हो? नाम रूप से न्यारी बेअंत तो कोई चीज होती ही नहीं है।
जरूर चीज को देखा जाता है, तब वर्णन होता है। आकाश को भी देखते हैं ना, तो बेअंत नहीं कह सकते हैं। भक्ति मार्ग में भगवान को याद करते हैं, हे भगवान, तो बेअंत थोड़ी कहेंगे। हे भगवान कहने से तो झट उनकी याद आती है, तो जरूर कोई चीज है। आत्मा को भी जाना जाता है, देखा नहीं जाता है। सभी आत्माओं का एक ही बाप होता है, उनको भी जाना जाता है। तुम बच्चे जानते हो, बाप आकर के पढ़ाते भी है। दुनिया में भक्ति मार्ग में किसी को भी नहीं पता कि बाप कभी आकर के पढ़ाते भी है। आगे ये मालूम नहीं था कि पढ़ाते भी है। कृष्ण का नाम डाल दिया है। कृष्ण तो इन आंखों से देखने में आता है ना, तो उनके लिए फिर बेअंत या नाम रूप से न्यारा तो कह ना सके। कृष्ण तो कभी कहेंगे नहीं कि माँ मेकम याद करो, वो तो सन्मुख है, उनको बाबा भी नहीं कहेंगे। माताएं तो कृष्ण को बच्चा समझ के गोद में उठाती है। जन्माष्टमी पर छोटे कृष्ण को झुलाएंगे। क्या सदैव छोटा ही है? नहीं, फिर रास विलास भी करते हैं तो जरूर बड़ा हुआ, फिर उनसे बड़ा हुआ, वह क्या हुआ, कहाँ गया, किसी को भी पता नहीं। सदैव छोटा शरीर तो नहीं होगा ना। कुछ भी ख्याल नहीं करते हैं, सोचते नहीं हैं। ये पूजा आदि की रस्म चली आती है, ज्ञान तो कोई में है ही नहीं। दिखाते हैं कृष्ण ने कंसपुरी में जन्म लिया। अब कंसपुरी की तो बात ही नहीं है, कोई का भी विचार नहीं चलता है। भक्त लोग तो कहेंगे कृष्ण हाजरा हजूर है, फिर उनको स्नान भी कराते हैं, खिलाते भी हैं। अब वो खाता तो नहीं है, रखते हैं मूर्ति के सामने और फिर खुद खा लेते हैं। ये भी भक्ति मार्ग हुआ ना। श्रीनाथ जी पर इतना भोग लगाते हैं, वो तो खाता नहीं है, खुद ही खा जाते हैं। देवियों की पूजा में भी ऐसे करते हैं, खुद ही देवियां बनाते हैं, उनकी पूजा आदि करते हैं और फिर डुबो देते हैं। जेवरात आदि उतार के डुबोते हैं। फिर वहां तो बहुत रहते हैं, जिसको जो हाथ में आया वो उठा लेते हैं। देवियों की ही जास्ती पूजा होती है। लक्ष्मी और दुर्गा दोनों की मूर्तियां बनाते हैं। बड़ी मम्मा भी यहाँ बैठी है ना, जिसको ब्रह्मपुत्रा भी कहेंगे। समझेंगे ना किस जन्म और भविष्य के रूप की पूजा कर रहे हैं। कितना वंडरफुल ड्रामा है। ऐसी ऐसी बातें शास्त्रों में तो आ न सके। ये है प्रैक्टिकल एक्टिविटी।
तुम बच्चों को अब ज्ञान है, समझते हो, सबसे जास्ती चित्र बनाए हैं आत्माओं के। जब रुद्र यज्ञ रचते हैं तो लाखों शालिग्राम बनाते हैं। देवियों के कब लाखों चित्र नहीं बनाएंगे, वो तो जितने पुजारी होंगे उतनी देवियां बनाते होंगे। वो तो एक ही टाइम पर लाख शालिग्राम बनाते हैं। उनका कोई फिक्स दिन नहीं होता, कोई मुहूर्त आदि नहीं होता। जैसे देवियों की पूजा फिक्स टाइम पर होती है। सेठ लोगों को तो जब ख्याल आएगा कि रुद्र या शालिग्राम रचे तो ब्राह्मण को बुला लेंगे। रुद्र कहा जाता है एक बाप को, और फिर उनके साथ ढेर शालिग्राम बनाते हैं। वो सेठ लोग कहते हैं इतने शालिग्राम बनाओ। उनकी तिथि तारीख कोई मुकर्रर नहीं होती। ऐसे भी नहीं कि शिव जयंती पर ही रुद्र पूजा करते हैं, नहीं। अक्सर करके शुभ दिन बृहस्पति को ही रखते हैं। दीपमाला पर लक्ष्मी का चित्र थाली में रखकर उनकी पूजा करते हैं, फिर रख देते हैं। वो है महालक्ष्मी। युगल है ना, मनुष्य इन बातों को जानते नहीं हैं। लक्ष्मी को पैसे कहाँ से मिलेंगे? युगल तो चाहिए ना। तो ये लक्ष्मी नारायण युगल है। नाम फिर उसका महालक्ष्मी रख देते हैं। देवियां कब हुई, महालक्ष्मी कब होकर के गई, ये सब बातें मनुष्य नहीं जानते हैं। तुमको अभी बाप बैठ कर के समझाते हैं। तुम्हारे में भी सबको एक रस धारणा नहीं होती है। Baba इतना सब समझाकर फिर भी कहते हैं शिव Baba याद है, वर्षा याद है। मूल बात ही ये है, भक्ति मार्ग में कितना पैसा वेस्ट करते हैं। यहाँ तुम्हारी पाई भी वेस्ट नहीं होती है। तुम सर्विस करते हो सॉल्वेंट बनने के लिए। भक्ति मार्ग में तो बहुत पैसे खर्च करते हैं, इनसॉल्वेंट बन पड़ते हैं, सब मिट्टी में मिल जाता है। कितना फर्क है। इस समय जो कुछ करते हैं वो ईश्वरीय सर्विस में शिव Baba को देते हैं। शिव Baba तो खाते नहीं हैं, खाते तुम हो। तुम ब्राह्मण बीच में ट्रस्टी हो, ब्रह्मा को भी नहीं देते हो, तुम डायरेक्ट शिव Baba को देते हो। कहते Baba आपके लिए धोती कमीज लाया है। Baba कहते इनको देने से तुम्हारा कुछ भी जमा नहीं होगा। जमा वो होता है जो तुम शिव Baba को याद करके इनको देते हो। फिर ये तो समझते हो ब्राह्मण शिव Baba के खजाने से ही पलते हैं। Baba से पूछने की दरकार नहीं है कि क्या भेजूं, ये तो लेंगे नहीं, तुम्हारा जमा ही नहीं होगा अगर ब्रह्मा को याद किया तो।
ब्रह्मा को तो लेना है शिव Baba के खजाने से, तो शिव Baba ही याद पड़ेगा। तुम्हारी चीज क्यों लेवे? किसी ब्रह्मा कुमारी या ब्रह्मा कुमार को देना भी रॉन्ग है। Baba ने समझाया है, तुम कोई से भी चीज लेकर के पहनेंगे तो उनकी याद आती रहेगी। कोई हल्की चीज है तो उनकी बात नहीं, अच्छी चीज तो और ही याद दिलाएंगी, फलाने ने ये दिया है। उनका कुछ जमा तो होता नहीं है, तो घाटा पड़ा ना। शिव Baba कहते हैं माम एकम याद करो, मुझे कपड़े आदि की दरकार नहीं है, कपड़े आदि बच्चों को चाहिए, वो शिव Baba के खजाने से पहनेंगे। मुझे तो अपना शरीर है नहीं, ये तो शिव Baba के खजाने से लेने के हकदार है, राजा ही के भी हकदार है। बाप के घर में ही बच्चे खाते पीते हैं ना। तुम भी सर्विस करते, कमाई करते रहते हो। जितनी सर्विस बहुत, उतनी कमाई भी बहुत होगी। खाएंगे पिएंगे शिव Baba के भंडारे से, उनको नहीं देंगे तो जमा ही नहीं होगा। शिव Baba को ही देना होता है। Baba आपसे भविष्य 21 जन्मों के लिए पद्मा पदम पति बनेंगे। पैसे तो खत्म हो जाएंगे, इसलिए समर्थ को हम दे देते हैं। बाप समर्थ है ना, 21 जन्मों के लिए वो देते हैं। इनडायरेक्ट भी ईश्वर अर्थ देते हैं ना। इनडायरेक्ट में इतना समर्थ नहीं है, अभी तो बहुत समर्थ है क्योंकि सन्मुख है। वर्ल्ड ऑलमाइटी अथॉरिटी इस समय के लिए है। ईश्वर अर्थ कुछ दान पुण्य करते हैं तो अल्पकाल के लिए कुछ मिल जाता है। यहाँ तो बाप तुमको समझाते हैं, मैं सन्मुख हूँ, मैं ही देने वाला हूँ। इसने भी शिव Baba को सब कुछ देकर सारे विश्व की बादशाही ले ली ना। किसने? ब्रह्मा Baba ने। ये भी जानते हो, इस व्यक्त का ही अव्यक्त रूप में साक्षात्कार होता है। इनमें शिव Baba आकर बच्चों से बात करते हैं। कभी भी ये ख्याल नहीं करना चाहिए हम मनुष्य से लेवे। बोलो शिव Baba के भंडारे में भेज दो, इनको देने से तो कुछ नहीं मिलेगा और ही घाटा पड़ जाएगा, गरीब होंगे करके 3-4 रुपये की कोई चीज तुमको देंगे, इनसे तो शिव Baba के भंडार में डालने से पदम हो जाएगा। अपने को घाटा थोड़े डालना है। पूजा अक्सर देवियों की ही होती है, क्योंकि तुम देवियां ही खास निमित्त बनते हो ज्ञान देने के लिए। बल गोप भी समझाते हैं, परंतु अक्सर करके तो माताएं ही ब्राह्मणी बनके रास्ता बताती है, इसलिए देवियों का नाम जास्ती है। देवियों की बहुत पूजा होती है। ये भी तुम बच्चे समझते हो, आधा कल्प हम पूज्य थे, पहले है फुल पूज्य, फिर सेमी पूज्य, क्योंकि दो कला कम हो जाती है। राम की डिनायस्टी कहेंगे त्रेता में, वो तो लाखों वर्ष की बात कह देते हैं, तो उनका कोई हिस्सा भी नहीं हो सकता। भक्ति मार्ग वालों की बुद्धि में और तुम्हारी बुद्धि में अब कितना रात और दिन का फर्क है। तुम हो ईश्वरीय बुद्धि और वो है रावण की बुद्धि। तुम्हारी बुद्धि में है कि ये सारा चक्र ही पांच हजार वर्ष का है जो फिरता रहता है। जो रात में है वो कहते हैं लाखों वर्ष का है, जो दिन में है वो समझते हैं पांच हजार वर्ष का है। आधा कल्प भक्ति मार्ग में तुमने असत्य बातें सुनी है। सतयुग में ऐसी बातें होती ही नहीं है, वहां तो वर्षा मिलता है। अब तुमको डायरेक्ट मत मिलती है। श्रीमद् भगवत गीता है ना, और कोई शास्त्र पर श्रीमत नाम नहीं है। हर पांच हजार वर्ष के बाद ये पुरुषोत्तम संगम युग अर्थात गीता का युग आता है। लाखों वर्ष की तो बात हो नहीं सकती। कभी भी कोई आए तो ले जाओ संगम पर। बेहद के बाप ने रचयिता अर्थात अपना और रचना का सारा परिचय दिया है, फिर भी कहते अच्छा बाप को याद करो। और कुछ धारणा नहीं कर सकते हो तो कम से कम क्या करो, अपने को आत्मा समझ करके बाप को याद करो। पवित्र तो बनना ही है। बाप से वर्षा लेते हो तो दैवी गुण भी जरूर धारण करने हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला, इक्कीस जन्मों के लिए पद्मों की कमाई जमा करने के लिए डायरेक्ट ईश्वरीय सेवा में सब कुछ सफल करना है। ट्रस्टी बनकर शिव Baba के नाम पर सेवा करनी है। दूसरा, याद में जितना समय बैठते हैं उतना समय बुद्धि कहाँ कहाँ गई ये चेक करना है। अपना सच्चा सच्चा पोता मेल रखना है। नर से नारायण बनने के लिए बाप और वर्षे की याद में रहना है। वरदान, अविनाशी प्राप्तियों की स्मृति से अपने श्रेष्ठ भाग्य की खुशी में रहने वाले इच्छा मात्रम अविद्या भव।
Baba कहते हैं, जिसका बाप ही भाग्य विधाता हो उसका भाग्य क्या होगा? सदा यही खुशी रहे कि भाग्य तो हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। वाह मेरा श्रेष्ठ भाग्य और भाग्य विधाता बाप, यही गीत गाते खुशी में उड़ते रहो। ऐसा अविनाशी खजाना मिला है जो अनेक जन्म साथ रहेगा, कोई छीन नहीं सकता, लूट नहीं सकता। कितना बड़ा भाग्य है जिसमें कोई इच्छा नहीं, मन की खुशी मिल गई तो सर्व प्राप्तियां हो गई, कोई अप्राप्त वस्तु है ही नहीं। इसलिए इच्छा मात्रम अविद्या बन गई। स्लोगन, विकर्म करने का टाइम बीत गया, अभी व्यर्थ संकल्प बोल भी बहुत धोखा दे देते हैं। ओम शांति, ओम शांति।